हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का educational study point YouTube channel पे। तो देखिए SSC CHSL एग्जाम 2021 12 से जो 27 अप्रैल के बीच आपका पेपर होने वाला है, इस एग्जाम के लिए आज की इस वीडियो में हम लास्ट सिक्स मंथ के टॉप करंट अफेयर के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन कवर करेंगे। पाँच नंबर पक्के कर लो इस पूरे वीडियो को देख के। ये प्रश्न भूल कर भी मत छोड़ना, रट लीजिए इन प्रश्नों को, काफी कम समय बचा है आपके एग्जाम में। तो जिनका भी एग्जाम होने वाला है सभी साथी इस वीडियो में ध्यान से अंत तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऊपर ऊपर गिवन होगा। पहले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, किस राष्ट्र ने दुनिया का पहला सिक्स जी प्रायोगिक उपग्रह लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है चीन देश के द्वारा। Right answer option number A है। चीन ने 6 नवंबर 2020 को ये लॉन्च किया था और इसके साथ 12 अदर सैटेलाइट भी लॉन्च की गई थी। तो चीन इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, अड़तालीसवें अंतरराष्ट्रीय एमी पुरस्कार 2020 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? तो इसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार बिली बैरेट ने जीता। Right answer option number D है इस क्वेश्चन का। और बेस्ट एक्ट्रेसेस का जो अवार्ड है वो जीता गया है ग्लेंडा जैक्सन के द्वारा। और इसमें जो दिल्ली क्राइम वेब सीरीज है इंडिया की, उसे बेस्ट ड्रामा सीरीज का अवार्ड भी मिला है। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग है? तो कौन सी है? तो ये है अटल टनल। ठीक है, right answer option number D है इस क्वेश्चन का। इसकी जो लंबाई है वो 9.02 किलोमीटर है। ठीक है, और इसका जो उद्घाटन है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया था अक्टूबर 2020 में, और ये मनाली हिमाचल प्रदेश को लाहौल स्पीति से जोड़ेगी। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, भारत ने किस राष्ट्र में 300 साल पुराने काली मंदिर के निर्माण का समर्थन किया है? तो ये बांग्लादेश में 300 साल पुराने काली मंदिर के निर्माण का समर्थन किया है, जिसका निर्माण 18वीं शताब्दी में हुआ था और अब इसका रिकंस्ट्रक्शन हो रहा है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, किस फिल्म को ऑस्कर के लिए भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना गया है? इंडियाज ऑफिशियल एंट्री के रूप में किसे चुना गया, किस फिल्म को? तो ये चुना गया है जल्लीकट्टू को। Right answer option number A रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, एशिया का पहला सौर ऊर्जा संचालित कपड़ा मिल किस भारतीय राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये महाराष्ट्र के परभणी डिस्ट्रिक्ट में स्थापित किया जाएगा। Right answer option number C है। इसी के साथ Jai Bhavani cooperative textile mill Asia की पहली सौर ऊर्जा संचालित कपड़ा मिल बन जाएगी। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, हाल ही में राष्ट्रीय राजमार्गों के निर्माण कार्यों को गति देने के लिए जारी की गई पोर्टल का सरकार ने क्या नाम रखा है? तो इस हेतु जो पोर्टल जारी की गई उसका नाम रखा गया Gati. Right answer option number C है। इसे फरवरी 2020 में नितिन गडकरी जी ने लॉन्च किया था। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, किस देश के प्रधानमंत्री को नोबेल शांति पुरस्कार 2021 के लिए नामित किया गया है? तो ये इजराइल के जो प्रधानमंत्री है बेंजामिन नेतन्याहू को नामित किया गया है। इस क्वेश्चन का right answer option number C रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, भारत ने किस राष्ट्र के साथ बेका समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये जो हस्ताक्षर किए गए थे वो 27 अक्टूबर 2020 को यूएसए के साथ किए गए थे, संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ किए गए थे। Right answer option number A है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, जापान के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो ये योशिहिदे सुगा को चुना गया। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी कि जो telecom regulatory authority of India है कि नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसके नए अध्यक्ष के रूप में पीडी वाघेला को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, हाल ही में जारी सिपरी सशस्त्र निर्यात सूची में भारत की रैंक क्या है? तो ये 2020 में जो रैंकिंग जारी की गई है इसमें भारत 23वें स्थान पर है। इस क्वेश्चन का right answer option number A है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, भारत ने पहली बार किस मसाले की खेती की है? तो भारत ने पहली बार हींग के मसाले की खेती की है। तो हींग इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, नासा के ओसिरिस आरईएक्स ने सफलतापूर्वक धूल और कंकड़ इकट्ठा करने के लिए किस क्षुद्र ग्रह की सतह को छुआ है? तो ये बेनू की सतह को छुआ। Right answer option number D रहेगा इस क्वेश्चन का। कब छुआ है? 20 अक्टूबर 2020 को। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, भारत ने किस प्रजाति के संरक्षण के लिए पंचवर्षीय कार्य योजना बनाई है? तो ये किस प्रजाति के संरक्षण के लिए पंचवर्षीय कार्य योजना बनाई गई है? तो ये गिद्धों की प्रजाति के संरक्षण हेतु योजना बनाई गई है। Right answer option number B है इस क्वेश्चन का। देखिए दोस्तों, SSC CHSL परीक्षा 2021 के लिए मैथ का पूरा पेपर आ गया है। मैंने अपने सेकंड चैनल पे इसकी वीडियो अपलोड कर दी है, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऊपर ही ऊपर दिया गया है, जिसमें आपको मैथ्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन कवर कराए गए हैं। इस वीडियो को आप देख के गणित में 25 में से 25 नंबर पक्के कर सकते हैं, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है वो सीएचएसएल की प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं और इसी प्रकार इस बार भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऊपर ही ऊपर दिया गया है, क्लिक करके जरूर देखिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, केंद्र सरकार ने घोषित किया है कि कितने शहरों में 5 सितारा कचरा मुक्त शहर है। The central government has declared how many cities as 5 star garbage free cities. तो ये कितनी सिटी को घोषित किया गया है? तो ये 6 सिटी को कचरा मुक्त घोषित किया गया है 5 सितारा की श्रेणी में। Right answer option number A रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, भारत के प्रीमियम कपास का नया ब्रांड नेम क्या है? तो इसका जो नया ब्रांड नेम है वो है कस्तूरी। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, मेमोरियल ब्लू पट्टिका से सम्मानित करने वाली पहली भारतीय मूल की महिला कौन बनी है? तो इसमें जो पहली भारतीय मूल की महिला बन चुकी है, ये बन चुकी है नूर इनायत खान। तो Noor Inayat Khan option number C इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, किस मैसेजिंग प्लेटफॉर्म ने भारत में अपना यूपीआई पेमेंट फीचर लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है व्हाट्सएप के द्वारा। इस क्वेश्चन का right answer option number D रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया जाएगा? यूएन पॉपुलेशन अवार्ड 2020 से। तो ये सम्मानित किया जाएगा भूटान की रानी माँ और हेल्पेज को। इस क्वेश्चन का right answer option number D रहेगा, ए और बी दोनों को। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, भारत ने किस क्षेत्र में पाकिस्तान द्वारा चुनाव की घोषणा का विरोध किया है? तो ये किस क्षेत्र का विरोध किया गया है? तो ये विरोध किया गया गिलगिट बाल्टिस्तान का। Right answer option number B रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, विश्व बैंक के वार्षिक मानव पूंजी सूचकांक में भारत को किस स्थान पर रखा गया है? World Bank annual human capital index में। तो 2020 में भारत इसमें 116वें स्थान पर है, ठीक है। इस क्वेश्चन का right answer option number B है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, बांग्लादेश और किस देश ने संयुक्त नौसेना अभ्यास कैरेट 2020 शुरू किया है? तो ये शुरू हुआ है बांग्लादेश और यूएसए के बीच में। Right answer option number C रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, किस राज्य ने नीति आयोग के निर्यात तैयारी सूचकांक 2020 में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो ये जो शीर्ष स्थान प्राप्त किया है वो गुजरात राज्य ने किया, ठीक है। सेकंड पोजीशन पे महाराष्ट्र है, थर्ड पोजीशन पर तमिलनाडु है और ये जो इंडेक्स है वो अगस्त 2020 में जारी किया गया था। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, कौन सा देश परमाणु ऊर्जा का उत्पादन करने वाला अरब दुनिया का पहला देश बन चुका है? तो कौन सा देश बन चुका है? तो ये बन चुका है यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, wild life photographer of the year 2020 का अवार्ड किसने जीता है? तो ये जो अवार्ड जीता गया है 2020 में, ये जीता है ऐश्वर्या श्रीधर ने। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, नासा ने जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप के लॉन्च को कब तक के लिए टाल दिया है? तो इसे टाल दिया गया है अक्टूबर 2021 तक। Right answer option number C रहेगा इस क्वेश्चन का, इसे कोविड 19 के कारण टाला गया है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, विश्व स्वास्थ्य संगठन के साथ किस राष्ट्र ने अपना संबंध समाप्त कर दिया है? तो ये किस राष्ट्र ने कर दिया है? तो ये कर दिया गया है अमेरिका के द्वारा। Right answer option number A रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, फसलों की खेती को विनियमित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन चुका है? Which state has become the first one in India to regulate cultivation of crops? तो ये बन चुका है Telangana. Right answer option number A है इस क्वेश्चन का।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, कौन सा राज्य दुनिया की सबसे बड़ी जस्ता स्मेल्टर परियोजना स्थापित करेगा? तो ये स्थापित करेगा गुजरात राज्य, ठीक है। गुजरात के दोसावाड़ा में तापी डिस्ट्रिक्ट में इसे स्थापित किया जाएगा। Right answer option number D है इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, ग्लोबल कोविड क्रूसेडर अवार्ड 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है इकबाल सिंह चहल को। Right answer option number A है इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है 2019 में शीर्ष सैन्य खर्च करने वाला राष्ट्र कौन सा था? तो ये था US. Right answer option number C है इस क्वेश्चन का। सेकंड पोजीशन पे इसमें चीन था और थर्ड पोजीशन पर इसमें भारत था। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, भारत बांग्लादेश नौसेना द्विपक्षीय अभ्यास बोगो सागर का कौन सा संस्करण हुआ था 2020 में? तो ये इसका सेकंड एडिशन हुआ था भारत और बांग्लादेश के बीच में। Right answer option number A है इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, दुनिया के सबसे बड़े जीवित समुद्री कछुए का नाम क्या है? तो इसका नाम है लेदर बैक सी कछुआ। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए दोस्तों, जिन भी साथियों का 12 से 27 अप्रैल 2021 के मध्य SSC CHSL का एग्जाम है, आप इस मोबाइल नंबर को नोट कर लीजिए। ये जो नंबर है व्हाट्सएप और टेलीग्राम दोनों हेतु है। इस पर आपको जिस भी शिफ्ट का आपका एग्जाम होगा, आपको अपने सभी क्वेश्चन हमें भेजने हैं ताकि हम जल्द से जल्द सबसे सटीक एनालिसिस सबसे पहले आपको उपलब्ध करा सकें, जिससे आपको भी इससे हेल्प मिलेगी और आने वाली शिफ्ट के आपके दोस्तों को भी हेल्प मिलेगी। तो इस मोबाइल नंबर को आप नोट कर लीजिए। जैसे ही आपकी शिफ्ट का एग्जाम खत्म होगा तो तुरंत आप हमें अपने प्रश्न इस मोबाइल नंबर पर सेंड कर दीजिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, कुरिल द्वीप विवाद में कौन से दो राष्ट्र शामिल है? देखिए जो कुरिल द्वीप विवाद है ये किन दो राष्ट्रों के मध्य है? तो ये रूस और जापान के मध्य है। इस क्वेश्चन का right answer option number A है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, डॉक्टर एस पद्मावती भारत की पहली महिला और सबसे पुरानी कार्डियोलॉजिस्ट है, निम्नलिखित में से किस पुरस्कार से सम्मानित की गई? तो देखिए ये जो है महिला डॉक्टर एस पद्मावती भारत की पहली महिला और सबसे पुरानी कार्डियोलॉजिस्ट है। इन्हें पद्म विभूषण और पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। इस क्वेश्चन का right answer option number D है। इनकी जो मृत्यु है वो 103 साल की उम्र में कोविड के कारण हुई थी। ठीक है, अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, भारत के नए नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कौन है? सीएजी पूछा जा रहा है, तो ये हैं Girish Chandra Murmu, GC Murmu. Right answer option number A है इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, 2023 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसकी मेजबानी अपने भारत देश के द्वारा की जाएगी। Right answer option number C है इस क्वेश्चन का।
अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, भारत के पक्षी 2020 की रिपोर्ट के अनुसार भारत में हाउस स्पैरो की स्थिति क्या है? तो भारत में हाउस स्पैरो की स्थिति इसके अनुसार स्टेबल है, यानी कि स्थिर है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, कौन सी फिल्म बेस्ट पिक्चर के लिए ऑस्कर 2020 पुरस्कार जीतने वाली पहली गैर अंग्रेजी फिल्म बन चुकी है? तो ये बन चुकी है Parasite movie. Right answer option number A है इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2020 में कितने बच्चों को सम्मानित किया गया है? तो इसमें टोटल 49 चिल्ड्रंस को सम्मानित किया गया। Right answer option number A है इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, कौन सा संगठन भारत में पारंपरिक चिकित्सा पर एक वैश्विक केंद्र स्थापित करेगा? तो ये कौन सा संगठन करेगा? तो ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यू एच ओ करेगा। Right answer option number B है। और इसकी जो घोषणा है वो 30 नवंबर 2020 को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने की थी। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, विश्व वन्यजीव कोष भारत के लिए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the ambassador for World Wildlife Fund India? तो ये नियुक्त किया गया है विश्वनाथन आनंद जी को। Right answer option number D है इस क्वेश्चन का। आज की इस वीडियो में हमने करंट अफेयर के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर कर लिए हैं जो आपकी परीक्षा में डेफिनेटली पूछे जाएंगे। तो आपने इस वीडियो को यहाँ तक का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।